आज हम श्रीमद् भगवत गीता की अध्याय छः Aatma Sanyama Yogo का श्लोक तेरह संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण सम, दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अमिक्स करेंगे सम, म के ऊपर अनुस्वार आधा म समम, का य में अमिक्स करेंगे काय, शिरो, ग्री, ग्र का अर्थ हुआ ग आधा और र पूरा, जी आर ए। यहाँ पर ग्र पर बड़ी ई की मात्रा लंबा खींचना है। ग्रीव शब्द पूरा आने के बाद व पी अनुस्वार आधा म, ग्रीवम। पहला चरण फिर से समम काय शिरो ग्रीवम। दूसरा चरण धा र में अमिक्स करेंगे धार, य पूरे के साथ आधा न, धारयन, न च, दोनों अक्षर पूरे दोनों में अमिक्स करेंगे न च, ल पूरा ल में अमिक्स करेंगे न च ल, शब्द पूरा आने के बाद ल पे अनुस्वार आधा म, न चलम। फिर आधा स है, इसको ई नहीं करना है आपको, आधे स को पहले पढ़ना है ठीक है। फिर थ पर ई की मात्रा स्थि और र में अ मिक्स करना है, र में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ना है ह, स्थिरः। दूसरा चरण फिर से धारयन् न चलम स्थिरः। पहला और दूसरा चरण साथ में समम काय शिरो ग्रीवम धारयन् न चलम स्थिरः। तीसरा चरण, अब यहाँ पर स पूरे के साथ आधा म है, ध्यान देना है। सम, फिर है प्रे, प्रे का अर्थ हुआ पहले प्र देखेंगे, प आधा और र पूरा, प्र पे ए की मात्रा प्रे, प्रे के बाद में आधा क्षत्रिय है, आधे क्षत्रिय का मतलब क्या हुआ, आधा क और श से षटकोण भी आधा, ठीक है, दोनों अक्षर हो गए आधे। तो प्रे के साथ आधा का प्रेक और आधे श से षटकोण को य पूरे के साथ श, प्रेक्ष्य। नासिकाग्र, ग्र जो अपन ने अभी पहले चरण में देखा वही चीज है, ग आधा र पूरा, शब्द पूरा होने के बाद ग्र पे अनुस्वार आधा म, नासिकाग्रम। स्व आधा स, व पूरी के साथ स्व, शब्द पूरा होने के बाद में आधा म, स्वम। तीसरा चरण फिर से संप्रेक्ष नासिकाग्रम स्वम। चौथा चरण दी श पूरी के साथ आधा श दिशश, श का ध्यान रखना है, दिशश। चा न व, दोनों अक्षर पूरे दोनों में अमिक्स करना है, नव लोक क में अमिक्स करना है, लोक, य पूरे के साथ आधा न यन। चौथा चरण फिर से दिशश्चा दिशश्चानवलोकयन्। तीसरा और चौथा चरण साथ में संप्रेक्ष्य नासिकाग्रं स्वं दिशश्चानवलोकयन्। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। समं काय शिरोग्रीवं धारयन् न चलं स्थिरः संप्रेक्ष्य नासिकाग्रं स्वं दिशश्च नवलोकयन्। एक बार फिर से। समं काय शिरोग्रीवं धारयन् न चलं स्थिरः संप्रेक्ष्य नासिकाग्रं स्वं दिशश्च नवलोकयन्। श्लोक का अर्थ देखेंगे। अभी भगवान ध्यान योग की प्रेरणा दे रहे हैं और ध्यान योग में क्या क्या जरूरी है उसको श्लोक नंबर ग्यारह से बता रहे हैं। पहले भगवान ने बताया ग्यारहवें श्लोक में कि शुद्ध भूमि पे कुश, मृगशाला और वस्त्र को बिछाकर जो आसन न अत्यंत ऊंचा हो और न अत्यंत नीचा हो, ऐसे स्थान पर अपने आप को स्थिर करके। फिर श्लोक नंबर बारह में बताया कि उस इस आसन पर हमको बैठना है। बैठकर अपने चित्त और इंद्रियों की क्रियाओं को वश में रखना है और मन को एकाग्र करके अपने अंतःकरण की शुद्धि के लिए अभ्यास करना है। आज के श्लोक में क्या कह रहे हैं भगवान? समम, समम यानी सीधे, काय शिरोग्रीवम, तीन शब्द है, काया, शिर और ग्रीवम। काया, सिर और गले को, काया शरीर को कहा जाता है। धारयन न चलम, दो शब्द हैं इसमें, तो धारयन यानी धारण करके और न चलम, न में अ मिक्स किया था तो न, न चलम, न चलम स्थिरः, तो न अलग हो गया, न यानी नहीं, एक सेकेंड सॉरी, धारयन, यहाँ पर धारयन न चलम लिखा हुआ है, तो धारयन का अर्थ हो गया धारण करके, और अचलम जो न में अ मिक्स किया था अपन ने उससे बन गया अचल। अचल यानी बिल्कुल भी चलायमान नहीं रहना है। स्थिर यानी स्थिर होकर, आगे संप्रेक्ष्य देखते हुए, नासिकाग्रम, नासिक धन अग्रम, तो नासिका यानी होता है नाक, अग्र यानी आगे वाला, आगे वाले भाग को स्वम यानी अपनी जो नासिका है नाक है उसके अग्र भाग को देखते हुए, दिशश्चा, आधा श जो है वो शब्दों को जोड़ रहा है, दिशः यानी दिशाओं को, च धन अ नवलोकयन, इस तरह शब्द बने हैं। तो दिश यानी दिशाओं को, च यानी और, अनवलोकयन यानी न देखकर। तो पूरा अर्थ क्या निकला? काया, सिर और गले को सीधे अचल यानी कुछ मोमेंट नहीं करते हुए अचल धारण करके और दिशाओं को न देखकर, मतलब इधर उधर किसी भी दिशा में न देखकर केवल अपनी नासिका के अग्रभाग को देखते हुए स्थिर होकर बैठे। देखिए, ये ध्यान की एक अवस्था होती है, ये हम सबको भी पता है कि नासिका के अग्रभाग को देखने से आपका मन एक जगह पर केंद्रित होता है। दो तरह के मेथड होते हैं, या तो आप अपनी भौहों के मध्य में जो ये वाली चीज़ होती है ना, वहाँ अपनी दृष्टि को टिका लो, बात एक ही है, या फिर आप नासिका के अग्रभाग को देखो। अगर आप नेत्र बंद करके करते हो तो कई बार निद्रा आने का डर रहता है, इसलिए नासिका के अग्रभाग को देखकर अपने मन को स्थिर करने के लिए कहा जाता है। तो वो चीज़ यहाँ पे भगवान ने बताई है कि दिशाओं को न देखकर नासिका के अग्रभाग को देखें और अपने सिर, गर्दन और काया, इस पूरे शरीर को एकदम सीधा बैठा रखना है, कहीं इधर उधर मूवमेंट नहीं करनी है, अचल करके ये इस तरह से अपना क्या पोजीशन किस तरह से रहना चाहिए वो इस श्लोक में बताया है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।